Hello everyone, welcome back to today's video on electronic spectra. आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे what are the salient features of electronic spectra and how electronic spectra is formed. तो आइए शुरू करते हैं और इसी में लेक्चर में हम बाद में डिस्कस करेंगे franck condon principle. तो सैलिएंट फीचर्स क्या हैं? ये electronic spectra most complex spectra है, जैसे कि पहले भी हमने डिस्कस किया था कि electronic transition कब होती है, उसमें तीनों ही इन्वॉल्व होते हैं, एक्साइटेड स्टेट, इलेक्ट्रॉनिक स्टेट भी इन्वॉल्व होती है, vibrational इन स्टेट्स हैं वो भी इन्वॉल्व होती है और रोटेशनल भी इन्वॉल्व होती है। यानी कि किसी भी इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक स्टेट से किसी अनदर इलेक्ट्रॉनिक स्टेट में ट्रांजिशन, इसके किसी वाइब्रेशन लेवल के किसी रोटेशन लेवल से इस स्टेट के किसी अनदर वाइब्रेशन लेवल के रोटेशन लेवल में जब ट्रांजिशन होती है, उससे जो हमें spectra मिलता है उसको हम electronic spectra कहते हैं, जैसे कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो इसमें तीनों ही एनर्जीज इन्वॉल्व होती है, इलेक्ट्रॉनिक भी, वाइब्रेशनल भी, रोटेशनल भी। इस वजह से ये spectra क्या होता है, मोस्ट कॉम्प्लेक्स होता है comparable to vibration rotation spectra. जैसे कि पहले भी हमने देखा है कि ये spectra विजिबल और अल्ट्रावायलेट रीजन में लाई करता है। इसमें जो हेड फॉर्मेशन की जो टेंडेंसी है वो ज़्यादा होती है comparable to vibration rotation spectra. वहाँ पे हेड फॉर्मेशन की टेंडेंसी बहुत कम होती है। यहाँ पे हेड दोनों तरफ डिग्रेड हो सकता है, आइदर रेड और आइदर वॉलेट साइड। ये हम जब आप हायर क्लासेस में स्टडी करेंगे वहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे सिर्फ एज ए पॉइंट आप देख सकते हैं कि ये दोनों साइड में डिग्रेड हो जा हो जाता है। हेड फॉर्मेशन की टेंडेंसी दोनों तरफ हो सकती है, टुवर्ड रेड और टुवर्ड वॉलेट साइड। तो यहाँ पे डायटोमिक molecule पे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं कि कौन सा molecule electronic spectra यहाँ पे शो करेगा। सारे ही molecule electronic spectra शो करते हैं, चाहे वो होमोन्यूक्लियर हो चाहे वो हेटेरोन्यूक्लियर हो। होमोन्यूक्लियर से मतलब है जिनकी परमानेंट डायपोल मोमेंट नहीं होती, हेटेरोन्यूक्लियर मतलब जिनकी परमानेंट डायपोल मोमेंट होती है। एग्जाम्पल हमने देखे थे जहाँ हाइड्रोजन ऑक्सीजन molecule है, इनके पास परमानेंट डायपोल मोमेंट नहीं है। हेटेरोन्यूक्लियर का भी हमने देखा था, हाइड्रोजन क्लोराइड जैसे है, हाइड्रोजन ब्रोमाइड है, तो इनकी अपनी परमानेंट डायपोल मोमेंट है। तो ऐसे सारे molecule जो है electronic spectra देते हैं, क्योंकि जो electronic spectra में जो डायपोल मोमेंट की नीड है वो किससे पूरी हो जाती है, जैसे ही electronic transition होता है उस electronic transition की वजह से एक इलेक्ट्रॉन जो है वो डिस्टर्ब हो जाते हैं और जैसे ही उनका रीडिस्ट्रीब्यूशन होता है तो वहाँ पे इंस्टेंटेनियस डायपोल मोमेंट चेंज हो जाती है, जिसकी वजह से वो जो डायपोल मोमेंट का कंसेप्ट है, जिसकी वजह से हमें रोटेशन या वाइब्रेशन spectra दिखे थे आयर रीजन में, तो electronic spectra में जो है इंस्टेंटेनियस डायपोल मोमेंट चेंज से आप spectra देख सकते हैं। electronic spectra कैसे बनता है ये हम ऑलरेडी पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। जैसे कि जैसे ही किसी भी एक एटम का एटम में से electron near by nuclear nucleus के नियर बाय ऑर्बिटल से किसी अनदर ऑर्बिटल में जाता है, एक्साइट करता है, तो वहाँ से जो एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है, वहाँ से जो ट्रांजिशन आपको मिलती है वो electronic spectra है। लैंग्वेज में मैंने लिखा है when one of the atom forming a diatomic molecule is electrically excited, यानी इलेक्ट्रिकली एक्साइटेड का क्या मतलब है, its valence electron is pushed into the into an orbital farther from the nucleus, जो न्यूक्लियस से दूर ऑर्बिटल है उसमें चला जाता है। The molecule is said to be an electronically excited state. तो ऐसे molecule को हम क्या कहेंगे, वो किस में है, इलेक्ट्रॉनिकली एक्साइटेड स्टेट में है। अब देखिए जब हम electronic spectra को देखते हैं तो उसके जो एनर्जी लेवल यहाँ पे बनते हैं उनमें कुछ टर्मिनोलॉजी यूज़ करते हैं, वो कौन कौन सी है वो देख लीजिए। यहाँ पे मैंने दो स्टेट को यहाँ पे दिखाया है। यहाँ देख सकते हैं कि दोनों का जो आर ई जो है इक्विलिब्रियम इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस वो डिफरेंट है। जैसे ग्राउंड स्टेट का जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है वो नियर है कंपेरेबल टू एक्साइटेड स्टेट, जिसको हम मैंने बताया आर ई सिंगल प्राइम से। ग्राउंड स्टेट की जितनी भी टर्म्स हैं उनको हम डबल प्राइम से शो करेंगे, एक्साइटेड स्टेट की जितनी भी टर्म्स है उसको हम सिंगल प्राइम से शो करेंगे। तो यहाँ पे इंटरन्यूक्लियर सेपरेशन, इसका मतलब है न्यूक्लियस से जितना दूर दूर इलेक्ट्रॉन जाता जाएगा उसका इंटरन्यूक्लियर सेपरेशन क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। और दूसरी टर्म ये भी देख सकते हैं, जैसे जैसे vibrational लेवल बढ़ते हैं तो उनके केस में भी इंटरन्यूक्लियर सेपरेशन जो है बढ़ता जाता है। डी ई डिसोसिएशन लिमिट है, डी ई सिंगल प्राइम है अपर यानी एक्साइटेड स्टेट की डिसोसिएशन लिमिट, और डी ई डबल प्राइम हो जाएगी ग्राउंड स्टेट की डिसोसिएशन लिमिट। ये कहाँ से कहाँ तक का सेपरेशन होता है, इसके बिल्कुल मिनिमा से जो एनर्जी कर्व है उसके मिनिमा से एसिम्प्टोटिक तक का जो सोल्यूशन जो डिफरेंस होता है उसको हम क्या कहते हैं, डिसोसिएशन लिमिट। यानी इतनी एनर्जी के बाद वो जो आपका molecule है वो उसके इंडिविजुअल्स एटम में डिसोसिएट हो जाता है। तो ये हो गया हमारी dissociation limit. E excitation, A excitation जो जो कि है इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी ऑफ एक्साइटेशन, ये है सेपरेशन होता है कि अपर कर्व का जो असिम्प्टोट है और लोअर कर्व का जो असिम्प्टोट है, इन दोनों के बीच का जो सेपरेशन है उसको हम कहते हैं electronic energy of excitation. T E जो टर्म है वो इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी से बताया है in term of wave number. जैसे कि हम रोटेशनल में एफ से यूज़ करते थे, vibrational में जी से यूज़ करते थे, इलेक्ट्रॉनिक में इसको किसके यूज़ करेंगे, टी ई। तो ये क्या है, this is the, अगर टी ई सिंगल प्राइम देखें तो टी ई सिंगल प्राइम हो जाएगी अपर लेवल की इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी, और टी डबल प्राइम हो जाएगी ग्राउंड लेवल की इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी। इन दोनों का जो डिफरेंस अगर आप करते हैं, जो मिनिमा टू मिनिमा है, उसको हम कहेंगे this is the this is the uh, nu e wave number which is the difference between the electronic energies of the two curve. दोनों कर्व के बीच में जो इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी है, दोनों कर्व के जो मिनिमा के बीच का सेपरेशन है, उसको हम क्या कह देंगे, न्यू ई कह देंगे। Nu e nu zero zero है इस ग्राउंड स्टेट के जीरो वाइब्रेशन लेवल से अपर स्टेट के जीरो वाइब्रेशन लेवल के ट्रांजिशन को, इस एनर्जी डिफरेंस को हम कहेंगे न्यू ज़ीरो ज़ीरो। ठीक है, अब यहाँ पे जो सिस्टम में जो बैंड्स बनते हैं वो इस तरीके से बन सकते हैं, जैसे कि अपर लेवल जो है वो सेम वाइब्रेशन लेवल रहे, न्यू सिंगल प्राइम सेम रहे, और लोअर लेवल जो है वो क्या होता जाए, चेंज होता जाए। मान लो कि अपर लेवल टू ही रह रहा है, लोअर लेवल आपका हो रहा है वन हो रहा है या ज़ीरो हो रहा है, लोअर लेवल आपका चेंज हो रहा है, तो ऐसे को हम कहेंगे, क्योंकि जो चेंज हो रहा है उसको क्या कहेंगे, वही प्रोग्रेस कर रहा है, तो न्यू डबल डैश प्रोग्रेशन कहेंगे। उल्टा भी हो सकता है, उल्टा इन द सेंस कि लोअर लेवल आपका फिक्स रह रहा है, अपर लेवल आपका चेंज हो रहा है, अपर चेंज हो रहा है, आपको आप उसको कहेंगे न्यू सिंगल प्राइम या न्यू डैश प्रोग्रेशन। इसमें जो टोटल एनर्जी रहेगी electronic spectra में वो तीनों एनर्जी का सम हो जाएगी, electronic vibration plus rotation energy. अगर इसको वेव नंबर की टर्म में लिखें तो आप लिख सकते हैं टी ई, जैसे कि मैंने अभी बताया था टी क्या है, electronic energy in term of wave number, G V हो जाएगा vibrational energy in term of wave number, F J V हो जाएगा rotational energy in term of wave number. यहाँ से वेव नंबर जो आपको मिलेगा, यानी कि अपर लेवल और लोअर लेवल के बीच का एनर्जी डिफरेंस से जो वेव नंबर मिलेगा वो क्या हो जाएगा, T single prime minus T double prime, G single prime minus G double prime, F single prime minus F double prime. Selection rule यहाँ पे डेल्टा न्यू पे एन रिस्ट्रिक्टेड है, डेल्टा न्यू कुछ भी हो सकता है, plus one minus one plus two minus two कुछ भी हो सकता है, डेल्टा जे वही रहेगा, प्लस माइनस वन रहेगा। अब जो यहाँ electronic spectra जो हमें ऑब्जर्व हुआ वो तीन तरह के electronic spectra ऑब्जर्व होते हैं। पहला electronic spectra है जिसमें जीरो जीरो की सबसे ज़्यादा एनर्जी है, उसके बाद जो इंटेंसिटी, सॉरी सबसे ज़्यादा इंटेंसिटी जीरो जीरो की है, उसके बाद के जो बैंड दिखते हैं आपको लाइन्स, उनकी एनर्जी क्या होती जा रही है, धीरे धीरे कम होती जा रही है। ठीक है, एक है कि ये ओ टू के केस में, ओ टू molecule के केस में हमें देखने को मिला। सेकंड है कि इनिशियली इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा नहीं है, फिर धीरे धीरे इंटेंसिटी बढ़ी है और फिर से डिक्रीज़ हो रही है इंटेंसिटी, यानी पहले मैक्सिमम टू मिनिमा जा रहा है, फिर कोई लोअर एनर्जी टू मैक्सिमा जा रहा है, फिर मिनिमा हो रहा है। आई टू molecule ऐसा मिला जिसमें हमें पहले कुछ नहीं मिल रहा है, फिर धीरे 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 इंटेंसिटी क्या हो रही है, इंक्रीज़ हो रही है। तो इसी तीन तरह के spectra हमें देखने को मिले। एक हो सकता है ये तीन ही एग्जाम्पल लिए हैं, लेकिन ये जो मैक्सिमा शिफ्ट है यहाँ कहीं हो सकता है, यहाँ कहीं हो सकता है। तो ये तीन तरह के एग्जाम्पल है, यानी पहले मैक्सिमा टू मिनिमा जा रहा है, फिर सब minima to maxima, then minima जा रहा है, या मिनिमा टू मैक्सिमा और कॉन्टिनम बन रहा है। तो ये तीन spectra को हम franck condon principle की हेल्प से बता सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, इन molecule में, इस molecule में ऐसा spectra, इसमें ऐसा, इसमें ऐसा क्यों मिल रहा है। तो आइए देखते हैं वो क्या है। देखिए जो franck condon principle है वो क्या कहते हैं, Electronic transition in a molecule take place so rapidly compared to the vibration motion, motion of nuclei that the instantaneous internuclear distance can be considered remaining unchanged during the electronic transition. देखिए जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तो वाइब्रेशन लेवल जैसे चेंज होगा, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस भी क्या होगा, चेंज हो जाएगा। जैसे कि इस वाइब्रेशन लेवल के लिए इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस ये है, इसके लिए ये है, इसके लिए ये है। तो जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है वो भी क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। ये कह रहा है, ये जो प्रिंसिपल ये कहता है कि electronic transition इतनी फास्ट होती है comparable to vibration motion. Internuclear distance किसकी वजह से चेंज हो रहा है, जैसे जैसे वाइब्रेशनल लेवल चेंज हो रहे हैं। और अब ये कह रहा है कि वाइब्रेशनल मोशन के कंपैरिजन में ये बहुत फास्ट है, बहुत फास्ट है, कि इतना फास्ट है कि जो उनके बीच का इंटरन्यूक्लियर सेपरेशन है, electronic transition हो जाती है और इंटरन्यूक्लियर सेपरेशन चेंज ही नहीं होता। इंटरन्यूक्लियर सेपरेशन ना चेंज होने का क्या मतलब है, इसका मतलब है कि अगर हमारे पास दो स्टेट हैं ए और बी और इनके बीच में कोई electronic transition हो रही है तो उस electronic transition को हम वर्टिकल लाइन से ही बताएंगे। मान लो कि अपर लेवल का इंटरन्यूक्लियर सेपरेशन ये था, इस पॉइंट पे था, और ये electronic transition ए लेवल में हुई है, तो इसका मतलब नीचे आने के बाद भी उस molecule का इंटरन्यूक्लियर सेपरेशन क्या होना चाहिए, यही रहना चाहिए, यही रहना चाहिए। इस कर्व का मतलब इसी कर्व पे इसी पॉइंट पे रहना चाहिए, इसका मतलब ये ट्रांजिशन क्या होंगी, स्ट्रेट लाइन से ही हम शो कर सकते हैं। अच्छा, इसी में थोड़ा सा और ऐड कर देते हैं प्रोबेबिलिटी डेंसिटी का कंसेप्ट, उसको भी कंबाइन कर देते हैं। वो क्या चीज़ है, देखिए हार्मोनिक ऑसिलेटर का जो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का ग्राफ आपने देखा होगा, ग्राउंड स्टेट को हम ऐसे साई मोड स्क्वायर से हम जिसको बताते हैं, ग्राउंड स्टेट को हमने ऐसे बताया first excited state, second, third excited state. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्राउंड स्टेट में पार्टिकल के होने की प्रोबेबिलिटी सेंटर में मैक्सिमम है, फर्स्ट में कॉर्नर पे मैक्सिमम है, सेकंड एक्साइटेड स्टेट में भी कॉर्नर पे मैक्सिमम है, थर्ड में भी कॉर्नर पे मैक्सिमम, जैसे फोर्थ में जाएंगे तो उसमें और ज़्यादा कॉर्नर की तरफ शिफ्ट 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 होती रहेगी। तो सिर्फ जो है ग्राउंड स्टेट यानी वी ज़ीरो को छोड़ के हर एक वाइब्रेशन लेवल में जो टर्निंग पॉइंट है, टर्निंग पॉइंट यहाँ से टर्न होके गया, यहाँ से टर्न होके गया, जो टर्निंग पॉइंट है वहाँ पे molecule के होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, बट ग्राउंड स्टेट में सेंटर में मिड में molecule के होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखिए इसका क्या मतलब हुआ, जो मोस्ट प्रोबेबल वाइब्रेशन होंगे इसका मतलब हुआ the most probable vibrational transition are those in which one of the two turning point of vibration level of one electronic state lie at the same internuclear distance as one of the two turning point of a level of the other electronic state. यानी कि क्योंकि हमें पता है कि जो electronic transition है वो स्ट्रेट लाइन होती है, स्ट्रेट लाइन होती है, तो किसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी, जिसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी इसका मतलब उसकी इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होगी। तो किसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी कि इन दोनों में से किसी टर्निंग पॉइंट से अगर ट्रांजिशन हो रही है, यानी किसी भी लेवल के टर्निंग पॉइंट से अगर ट्रांजिशन हो रही है और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक स्टेट के टर्निंग पॉइंट तक ट्रांजिशन हो रही है, कोई भी टर्निंग पॉइंट, ये वाला, ये इधर वाला, ये इधर वाला, तो उस ट्रांजिशन की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, सबसे ज़्यादा होगी। बट अगर ट्रांजिशन हो रही है except in the case V is equal to zero, अगर transition V equal to zero यानी कि ग्राउंड स्टेट में हो रही है, इधर इधर हो रही है, तो इसमें हम टर्निंग पॉइंट ना कंसिडर करके क्या लेंगे, मिड पॉइंट लेंगे। इसमें आप टर्निंग पॉइंट नहीं लेंगे, इसमें क्या कंसिडर करेंगे, मिड पॉइंट। यानी इसको आपने देखना है कि मिड पॉइंट में ट्रांजिशन हो रही है तो वो प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी। अदर जो लेवल है उनमें क्या देखना है आपने, टर्निंग पॉइंट से, टर्निंग पॉइंट से अगर ट्रांजिशन हो रही है तो वहाँ पे प्रोबेबिलिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी। अब एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि जो तीन ग्राफ हमने देखे थे उनको आप कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं विद these lines. आइए देखते हैं। तो पहला हमने देखा था ऑक्सीजन molecule का ग्राफ, जहाँ पे जीरो जीरो जो ट्रांजिशन थी वो सबसे ज़्यादा इंटेंस थी। तो इसकी फर्स्ट जो ग्राउंड स्टेट और फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट है उनका इंटरन्यूक्लियर सेपरेशन ऐसे है कि वही जगह जो, जो आर ई डैश है और आर ई डबल डैश है वो सेम ही है। तो इसका मतलब इसके जीरो से इसके जीरो लेवल की जो ट्रांजिशन है उसकी इंटेंसिटी, क्योंकि ये भी मिड पॉइंट उधर ही है, ये भी मिड पॉइंट उधर ही है, तो ये इंटेंसिटी क्या होगी, सबसे ज़्यादा होगी। फिर अगर आप इसके जो है वन पॉइंट से दूसरे के जीरो पॉइंट में जाए, इसके वन से जीरो में जाए, तो वो मिड पे नहीं पहुंच रहा है, इसका मतलब उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, कम होगी। प्रोबेबिलिटी कम होगी तो इंटेंसिटी धीरे धीरे क्या होती जाएगी, रिड्यूस होती जाएगी। अब इसमें आ जाते हैं, इसमें देखें तो इसकी एक्साइटेड स्टेट जो है शिफ्ट हो गई है टुवार्ड दी राइट साइड। इसका मतलब इसका इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस ज़्यादा है, यानी आर ई सिंगल प्राइम ज़्यादा है कंपेरेबल टू डबल प्राइम, ये ज़्यादा है। तो इसका मतलब जो इसके जीरो के वी डबल डैश जीरो के बिल्कुल सामने बिल्कुल वर्टिकल लाइन में कौन सा लेवल आ रहा है हमारा, टू लेवल आ रहा है। इसका क्या मतलब है, इसके ट्रांजिशन की प्रोबेबिलिटी तो सबसे ज़्यादा होगी, बाकी जो होंगी वो धीरे धीरे क्या होती जाएंगी, दोनों तरफ प्रोबेबिलिटी कम होती जाएगी, प्रोबेबिलिटी कम होती जाएगी तो इंटेंसिटी भी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। सिमिलर मैनर में अगर आप आई टू molecule की स्टेट देखें तो इसकी ग्राउंड स्टेट और फर्स्ट फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट इस तरीके से है कि इसका इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस बहुत बहुत ज़्यादा है एक्साइटेड का कंपेरेबल टू ग्राउंड स्टेट। तो इसकी ग्राउंड स्टेट की वी इक्वल टू जीरो के मिड के बिल्कुल सामने जो है वो कॉन्टिनम वाली स्टेट है बिल्कुल, तो इसका मतलब यहाँ पे इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होगी और इसके इधर अगर देखें तो उसके ट्रांजिशन की प्रोबेबिलिटी कम, प्रोबेबिलिटी कम तो इंटेंसिटी कम होगी। तो this is the explanation of intensity distribution in absorption band from Frank-Condon principle. I hope आपको समझ आ गया होगा। Thank you.